आजादे के अमरित महात्सोफ के बीच इंदोर में इमली साहिब गुरुदवार पर तिरंगा फढ़ाये जाने पर विवात खड़ा हो गिया था शिरुमनी गुरुदवार प्रवंदंग कमीटी ने एतरास जताया है उन्होंने टोईट करते हुए कहा कि गुरुदवार साहिब में सिर्फ कालसा निशान फैड़ाया जा सकता है इधर इमली साहिब गुरुदवार कमीटी का पक्ष सामने नहीं आया है गुरुदवारों की कमीटी के सदस्य ने मीडिया को बताया कि दो दिन पहरे मुक मंत्री की तिरंगा यातरा निकाली थी तब फिरी में जंडे बाटे थे तब किसी बच्चे न गया जंडा वहां लगाया था जिसे तुरंथ हटवाद भी दिया गया था लेकिन किसी ने या फोटो खीच कर वायल कर दिया उधर अमरीज सर में सीखो के सबसे बड़े धार्मिक संसा SGPC के प्रवंदन एडवोकेट धामी ने कहा कि शोशल मीडिया के जरिये उन्हें MP के इंदौर में इमली साहिब में तिरंगा फढ़ाय जाएने की बात पता चली है वह उसकी कड़ी निंदा करते हैं श्री गुरु नानक देवजी ने इससे बड़े तिहासिक गुरुद्वारा इमली साहिब के केवल खालसा की निशान साहिब की ही फैड़ाया जा सकता है SGPC प्रधान धामी ने कहा कि गुरुद्वारा प्रवंदन का यह प्राशाशन जिसने भी यह गल्ती की है वह इस घटना के लिए जिम्मेदार है उन्होंने तुरन इस घटना की जाच का आदेश दे दी है उनका कहना है कि इस जाच में जो भी दोशी पाये जाएगा उसके खलाफ आगे की करवाई की जाएगी SGPC पहले ही गुरुद्वार पर तिरंगा फैनाने का हिदायत जारी कर चुकी है SGPC का मानना है किसी कराहत मर्यादव के अनुस्वार किसी भी गुरुद्वारे के साहे पर सिर्फ कालसा खेसरी जहनदा ही फैनाया जा सकता है इससे पहले हरियाना सरकार ने प्रदेश के गुरुद्वारों के तिनंगा फैनाने की बात कही थी जिसके बाद SGPC के तराज जताया और हडियाना सरकार को अपना फैसला बदलना पड़ा था वपूर्ब जिला पंचायत सदस्य और मसोधा के मसहूर बंगाली दवा खाना के चर्मरोग विशेसक्ज डॉक्टर प्रवेश कुमार वर्मा की तरब से सभी सम्मानी देश वा प्रदेश वासियों को अमरित महोसों के पावन अवसर पर 15 अगस्थ नाग पंच में रख्चा बंधन और स्रीकिष्ट जनमाष्ट में की हर्दिक सुपकाम नाए श्रीमती सांतिदेवी हर्सकंडी स्कूल जुगसना बलदेव मतुरा प्रबंदक हरिसिंग चोधरी वा मैनेजिंग डारेक्टर दीपचन चौधरी की ओर से सभी छेत्रवासियों को रक्षा बंधन जन्माश्टमी वा पच्छतर्वल सुतंतरता दिवस की हार्दिक सुपकामनाए